भारत माता की। मंच पर उपस्थित जिला अध्यक्ष श्री अमीर चंद जी, श्री मनीराम जी कहरवाल, चौधरी जगदीश नेहरा, श्रीमान गणेशीलाल जी, हमारे संगठन मंत्री श्रीमान राकेश जैन जी, हरियाणा के प्रभारी अनिल जैन जी, यहाँ के पड़ोस के राज्य से यहाँ पधारे हुए हमारे सांसद श्री अर्जुन मेघवाल जी, जगजीत सिंह सांगवान जी, श्री बलवान जांगड़ा जी, श्री शशिपाल जी कंबोज और मंच पर उपस्थित Bharatiya Janata Party का नेतृत्वगण और आज की सभा में उपस्थित माताओं, भाइयों और बहनों, आज सबसे पहले तो मैं थोड़े देर से आने के लिए आप सबका क्षमा प्रार्थी हूं, क्योंकि दिल्ली एयरपोर्ट से एयरफोर्स के आवागमन के कारण हेलीकॉप्टर उड़ने की परमिशन नहीं मिली, इसमें थोड़ी देर हुई। मित्रों, सबसे पहले मैं इस मंच पर से पूरे हरियाणा प्रदेश की जनता का हृदय से धन्यवाद करना चाहता हूं, क्योंकि हरियाणा में गत लोकसभा चुनाव में हम 8 सीट लड़े थे और 8 में से 7 सीट पर Bharatiya Janata Party को बड़े बहुमत से हरियाणा की जनता ने जीता है। और हम Bharatiya Janata Party के कार्यकर्ताओं के मन में कोई दो राय नहीं है कि हरियाणा की सीटें भले साथ ही हो, हरियाणा की जनता के आशीर्वाद से ही मोदी जी आज प्रधानमंत्री पद पर बैठे हैं, इसमें किसी के मन में दो राय। और मित्रों, जिस प्रकार से हरियाणा की जनता ने केंद्र में परिवर्तन के लिए मतदान किया, केंद्र में परिवर्तन किया, उसी तरह से आने वाले विधानसभा चुनाव में भी स्पष्ट दिखाई पड़ता है कि हरियाणा की जनता परिवर्तन के लिए मत करने जा रही है, Bharatiya Janata Party को पूर्ण बहुमत दिलाने जा रही है।
और उसका कारण भी अभी कुछ दिन पहले यहां पर कांग्रेस के नेताओं ने कहा था कि 100 दिन के अंदर क्या हुआ, 4 महीने हो गए, मोदी सरकार ने क्या किया। कुछ लोगों ने कहा सपने दिखाते हैं, क्या होने वाला है। कुछ लोगों ने कहा जोर से चिल्लाते हैं। हम तो सपने दिखाते भी हैं और सपने पूरे भी करते हैं और किया हुआ वादा निभाते हैं। आप जाकर देखिए, जहां Bharatiya Janata Party की सरकारें बनी, किस तरह का शासन हमने दिया। जहां जहां Bharatiya Janata Party की सरकारें बनी, बार बार Bharatiya Janata Party की सरकारें चुन कर आती है, क्योंकि दिए हुए वादे हम पूरे करते हैं। हम तो अभी वादे करते हैं और कहते हैं कि सत्ता पर आएंगे तो वादा पूरा करेंगे, मगर 10 साल से ये कांग्रेस पार्टी हरियाणा में पंचायत से लेकर पार्लियामेंट तक सत्ता पर रही। मैं पूछना चाहता हूं कांग्रेस के लोगों से, 10 साल में आपने क्या किया, इसका हिसाब दीजिए। हरियाणा की जनता 10 साल का हिसाब मांगे। हमारे किसी भी राज्य में जाकर देखिए, गांवों में 24 घंटा बिजली पहुंचाने का काम Bharatiya Janata Party की सरकारों ने समाप्त कर दिया है। आप मुझे बताइए, हरियाणा के गांव में 24 घंटा बिजली आती है क्या? आती है? नहीं आती है तो कौन जिम्मेदार है? हुड्डा जी की सरकार यहां 10 साल रही है, कौन जिम्मेदार है? हुड्डा जी की सरकार जिम्मेदार। आप मुझे बताइए, Bharatiya Janata Party के शासन वाले हर राज्य के अंदर आप अगर घर में कोई बूढ़ा बीमार पड़ता है, कोई मां बीमार पड़ती है, कोई बच्चा बीमार पड़ता है और एम्बुलेंस के लिए फोन करते हैं तो 10 मिनट में सभी आधुनिक सुविधाओं से लैस एम्बुलेंस पहुंच जाती है। हरियाणा में पहुंचती है क्या? पहुंचती है? तो इसके लिए जिम्मेदार कांग्रेस पार्टी की सरकार है। मित्रों, हरियाणा का कृषि विकास दर एक जमाने में देश में सबसे ऊपर रहा करता था। किसानों की आमदनी देश में सबसे ऊपर रहा करती थी। आज हरियाणा का कृषि विकास दर 3% हो गया है और हुड्डा जी कहते हैं मैं किसानों का प्रतिनिधि हूं, मैं किसानों का। स्थिति ये कर दी कि इनको झूठ का सहारा लेना पड़ता है। हुड्डा जी एक झूठ सरेआम बोलते हैं कि भारत सरकार ने बासमती चावल की निकास पर प्रतिबंध रखा है। मैं पूछना चाहता हूं हुड्डा जी को, हुड्डा जी प्रतिबंध रखा है तो कोई कागज तो होगा ना, इसका कागज होगा नहीं होगा बताइए भाइयों, होगा ना? तो हुड्डा जी दिखा दे वो कागज कि बासमती राइस के प्रतिबंध कहां लगा है। हरियाणा के किसान का बासमती चावल भारत सरकार के प्रतिबंध के कारण नहीं निकास होना बंद हो गया है। यहां पर 4% जो मंडी का टैक्स है वो भारत में और कहीं नहीं है, सिर्फ हरियाणा में है। इसलिए हरियाणा का राइस, हरियाणा का चावल निकास नहीं होता। हुड्डा जी, इसके लिए जिम्मेदार आप हैं। मित्रों, कोई मुद्दे नहीं बचे, इसलिए झूठ का सहारा है। 10 साल तो किसानों की जमीन हड़पकर बिल्डरों को देने का काम किया, किसानों की जमीन हड़पकर दिल्ली के दरबार में भेंट करते रहे, किसानों की जमीन हड़पकर बड़े बड़े अरबोपति खरबोपति को और धनवान बनाते रहे और आज उनको चावल याद आता है, वो भी झूठ याद आता है। मैं आप लोगों को पूछना चाहता हूं कि 10 साल से हुड्डा जी शासन में हैं, 10 साल से यहां के इरिगेशन की सुविधा के अंदर कितनी बढ़ोतरी हुई है बढ़ोतरी? एक्सपोर्ट बढ़े, इसके लिए कोई रिसर्च सेंटर बनाया है? किसानों की उपज बढ़ जाए, किसानों के खेत में ज्यादा धान पैदा हो, इसके लिए कृषि वैज्ञानिक लगाए हैं क्या? हुड्डा जी मध्य प्रदेश में जाकर देखिए, 15% कृषि विकास दर Bharatiya Janata Party की सरकार लेकर आई।
इसको कहते हैं किसानों की सरकार। जाकर देखिए गुजरात में नर्मदा का पानी गांव-गांव तक, खेत खलिहान तक पहुंचाने का काम Bharatiya Janata Party की सरकार ने किया। एक और हुड्डा जी कहते हैं कि मैं ये करूंगा वो करूंगा, 10 साल तक कुछ नहीं कर पाए। और एक और चौटाला जी है जो कहते हैं मैं जेल से मुख्यमंत्री की शपथ लूंगा, जेल से। आप लोग सहमत है कि हरियाणा का मुख्यमंत्री जेल से शपथ ले? सहमत है आप? मित्रों, ये हरियाणा में हुड्डा चौटाला, हुड्डा चौटाला, चौटाला हुड्डा, ये खेल बहुत हो गया। हरियाणा को बर्बाद कर कर रख दिया। जात पात के आधार पर हरियाणा का वोट मांगकर अपने बेटे बेटियों का घर भरने के अलावे इन नेताओं ने कुछ नहीं किया। और अब समय आ गया है, हरियाणा को विकास की यात्रा तेज करनी है तो Bharatiya Janata Party को पूर्ण बहुमत से जिताना पड़ेगा। हरियाणा के अंदर जमीन के घोटाले अगर बंद करने हैं तो Bharatiya Janata Party को पूर्ण बहुमत से जिताना पड़ेगा। हरियाणा के अंदर बहु बेटियों की ऊपर जो अत्याचार होता है वो बंद कराना है तो Bharatiya Janata Party को पूर्ण बहुमत से जिताना पड़ेगा। हरियाणा के दलितों पर देश में सबसे ज्यादा अत्याचार होता है, अगर ये बंद करना है तो Bharatiya Janata Party को पूर्ण बहुमत से जिताना पड़ेगा। मित्रों, ये लूटने का और गुंडागर्दी का शासन अब हरियाणा से निकालना पड़ेगा। समय आ गया है कि देश के अंदर जो विकास की यात्रा मोदी जी के नेतृत्व में चल रही है, वो विकास यात्रा में हरियाणा भी जुड़ जाए। अभी कुछ दिन पहले कांग्रेस के नेता पूछ रहे थे कि Bharatiya Janata Party ने ये 3 महीनों में क्या किया। भाई, हम तो 4 महीने से ही शासन में आए हैं, आपने तो 60 साल तक शासन किया, आपने क्या किया इसका हिसाब दीजिए। 4 महीने में 60 साल का जो आपका बिगाड़ हुआ शासन है वो कभी ठीक नहीं हो सकता। मगर मैं फिर भी 4 महीने में Bharatiya Janata Party ने क्या कहा वो आपको कहना चाहता हूं। सबसे पहले तो हमने इस देश को बोलने वाला प्रधानमंत्री दिया है। 10 साल के बाद 10 साल के बाद ये देश प्रधानमंत्री की आवाज सुन रहा है। 10 साल से देश प्रधानमंत्री की आवाज सुनने को तरस गया। हमने एक ऐसा प्रधानमंत्री दिया है जिसको लाल किले से भाषण करते वक्त आगे बुलेट प्रूफ शीशा लगाना नहीं पड़ता, आंख से आंख मिलाकर लोगों से बात करने की हिम्मत हो, ऐसा प्रधानमंत्री। हमने एक ऐसा प्रधानमंत्री दिया है जो शपथ लेते हैं तो सभी लोगों को निमंत्रण देते हैं। आसपास के सभी देशों को नरेंद्र भाई ने निमंत्रण भेजा था और हर बार भेजते हैं, मगर इस बार मुझे कहते हुए हर्ष हो रहा है मित्रों कि आसपास के सभी देश नरेंद्र भाई के न्योते को सम्मान देकर नरेंद्र भाई की शपथ विधि में दिल्ली में उपस्थित थे। ये भारत का गौरव है। पड़ोसियों में और दुनिया में भारत का गौरव बढ़ाने का काम Bharatiya Janata Party ने किया है। हमने पाकिस्तान को भी न्योता दिया था और कहा था आइए शांति के लिए वार्ता करते हैं। पाकिस्तान ने हमारा न्योता स्वीकार भी किया और सचिव स्तर की वार्ता तय भी की। हर बार की तरह जैसे सचिव स्तर की वार्ता तय हुई, पाकिस्तान ने कश्मीरी अलगाववादियों से बात करना शुरू कर दिया और कश्मीरी अलगाववादियों से बात कर कर पूरी दुनिया में मैसेज देना चाहा कि कश्मीर अभी भी डिस्प्यूटेड स्टेट है। हर बार ऐसा होता था, मगर पहले क्या होता था? कांग्रेसी सुन ले जरा, जब आपकी सरकार होती थी तो क्या होता था? आपकी सरकार होती थी तब होता था, ऐसा होता था, तब सभी सचिवों की एक मीटिंग होती थी, उसके बाद में मंत्री और सचिव की मीटिंग होती थी, उसके बाद में मंत्री और प्रधानमंत्री की मीटिंग होती थी, और उसके बाद में कुछ नहीं होता था, कुछ नहीं करते थे। मगर इस बार Bharatiya Janata Party की सरकार, इस बार नरेंद्र मोदी की सरकार, और नरेंद्र मोदी की सरकार ने आधे घंटे में निर्णय किया कि कश्मीर हिंदुस्तान का अभिन्न अंग है, इस पर अगर आपने बात करनी है तो हिंदुस्तान के साथ बात नहीं हो सकती, अलगाववादियों से बात करिए या हिंदुस्तान से बात।
देश भर में एक स्पष्ट मैसेज भेज दिया कि कश्मीर हिंदुस्तान का अभिन्न अंग है, इस पर कोई समझौता नहीं हो सकता। मित्रों, पहले भी पाकिस्तान की सरहद पर से गोलाबारी हुई, आज भी होती है, आज भी होती है, अभी भी चल रही है, कल भी किया है, मगर इसमें एक अंतर आया है। कांग्रेसियों को अंतर नजर नहीं आएगा, इसलिए नजर नहीं आएगा क्योंकि उनकी आंख पर विदेशी चश्मा चढ़ा हुआ है, विदेशी चश्मा चढ़ा हुआ है, इसलिए उनको अंतर नहीं दिखता। मैं बताता हूं आपको क्या अंतर है। पहले जब गोलीबारी होती थी तो उसकी शुरुआत भी पाकिस्तान की सेना करती थी और उसका अंत भी पाकिस्तानी सेना करती थी। आज गोलीबारी की शुरुआत तो पाकिस्तान की सेना करती है और उसका अंत भारत की फौजें करती है। ईंट का जवाब पत्थर से दिया। हम सरहद की सुरक्षाओं के मामले में कोई लिपापोती नहीं चाहते। Bharatiya Janata Party की मोदी सरकार सरहदों की सुरक्षा के बारे में बेहद गंभीर है और होना भी चाहिए। मित्रों, एक जनधन योजना शुरू करी। 50-50 साल से बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ था, मगर 50 साल में देश की 50% गरीब जनता, पिछड़ी जनता, आदिवासी जनता, उनके बैंक अकाउंट नहीं थे। एक एक परिवार में एक भी बैंक अकाउंट 50% लोगों में नहीं। मोदी जी ने ये 50% गरीबों को, पिछड़ों को, दलितों को, आदिवासियों को हिस्सेदारी देने के लिए जन धन योजना की शुरुआत करी। मिनिमम बैलेंस की जो नियम था उसको बदल दिया। शून्य बैलेंस से भी आपका अकाउंट खुल सकता है और जो अकाउंट खुलाएगा उसको 1 लाख रुपए का अकस्मात बीमा मिलेगा, उसकी भी घोषणा कर दी। इसके कारण आज 5 करोड़ लोगों से, गरीबों से ज्यादा गरीबों के बैंक अकाउंट एक महीने के अंदर खुल गए हैं और उनको अपने अर्थतंत्र में हिस्सेदार बनाने का काम ये सरकार ने शुरू कर दिया है। ये योजना कांग्रेस के विचार में क्यों नहीं आई? क्योंकि वहां पर जो है वो बड़े बड़े लोग हैं। यहां पर एक गरीब पिछड़े समाज का चाय बेचने वाला व्यक्ति Bharatiya Janata Party ने देश का प्रधानमंत्री बनाया है, उसी को गरीबों की चिंता हो सकती है, बाकी किसी के पेट में गरीबों के लिए आग नहीं लग सकती। बेरोजगारी से पूरे देश का युवा त्रस्त है। 125 करोड़ का मार्केट, 125 करोड़ के लोगों की खाने की चीजें, पीने की चीजें, पहनने के कपड़े। आप ये देखिए, युवा मोबाइल से फोटो निकाल रहा है, वो मोबाइल जींस पैंट पहनकर खड़ा है, वो जींस पैंट सब विदेश से आता है, आता है ना विदेश से। किसी को मालूम नहीं पड़ा कि क्या करना चाहिए। मोदी जी ने 15 अगस्त को आह्वान किया कि भाई यहां पर माल बेचना है तो जरूर बेचिए। 100 करोड़ की जनता का मार्केट पूरी दुनिया के लिए खुला है, मगर माल बेचने के लिए माल बनाने की शुरुआत हिंदुस्तान में करिए। मेक इन इंडिया का नारा दिया और 3000 कंपनियों ने यहां कारखाने लगाने की शुरुआत की। जब यहां कारखाने चलेंगे, भारत के बेरोजगार युवा को रोजगारी मिलने की शुरुआत हो। मित्रों, बेटी बचाओ की बात हो, स्वच्छता अभियान की बात हो, गंगा को शुद्ध करने की बात हो, इतने सारे काम हैं, मैं कितने गिनाऊं, मगर INLO और कांग्रेस के लोगों को वो दिखाई नहीं पड़ती। मैं आपको पूछना चाहता हूं कि एक जमाना था जब भारत के प्रधानमंत्री यूं टिकटिकी लगाकर देखते रहते थे कि भाई आज अमेरिका के प्रेसिडेंट क्या बोल रहे हैं, आज वर्ल्ड बैंक वाले क्या बोल रहे हैं, आज IMF वाले क्या बोल रहे हैं। और आज एक जमाना आ गया कि अमेरिका का विदेश मंत्री यहां आकर कहता है सबका साथ सबका विकास अच्छी बात है। एक जमाना था जब भारत के प्रधानमंत्री जापान जाते थे, चीन जाते थे, अमेरिका जाते थे, किसी को मालूम नहीं पड़ता था। और एक जमाना आज है जब नरेंद्र भाई जापान जाते हैं तो पूरी दुनिया देखती है कि नरेंद्र भाई क्या बोल रहे हैं। चीन का राष्ट्रपति यहां आता है तो दुनिया की निगाह होती है कि राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री के बीच में क्या बात हुई। और भारत का प्रधानमंत्री जब अमेरिका जाकर मेडिसन स्क्वायर के अंदर भाषण करता है तो सुनने के लिए गोरे भी लाइन लगाकर बैठ जाते हैं। वो समय आप लोगों में से कितने लोगों ने प्रधानमंत्री के मेडिसन स्क्वायर के भाषण को सुना है? जरा हाथ खड़े करिए। लगभग लगभग सभी लोगों ने सुना है ना। देश का प्रधानमंत्री यूएन असेंबली में जाकर, मेडिसन स्क्वायर में जाकर हिंदी में भाषण करता है तो आपकी छाती गजगज फूलती है या नहीं फूलती है, बताइए।
देश का सम्मान होता है या नहीं होता है? पूरी दुनिया हिंदी सुनती है या नहीं सुनती है? मित्रों, ये नरेंद्र मोदी का सम्मान नहीं है, ये भारत की 125 करोड़ लोगों की जनता का सम्मान है। ये काम हमने ये 4 महीने के अंदर किया। जरा चश्मा बदल दीजिए, क्या हुआ है वो आपको दिखाई पड़ेगा। मैंने तो कहा अभी काफी चीजें हैं कहने के लिए, अगर मैं कहने बैठ जाऊंगा तो 7 दिन की भागवत सप्ताह बिठानी पड़ेगी, फिर भी कामों की सूची खत्म नहीं होगी। इतना 4 महीने में हुआ है। मगर 10 साल के अंदर आपने क्या किया सोनिया जी, बताइए। मैं बताता हूं क्या किया। 10 साल के अंदर डॉलर की कीमत जमीन के अंदर डाल दी, महंगाई को बढ़ा दिया, सरहदों को असुरक्षित कर दिया, आंतरिक सुरक्षा को नीचे ले गए, माता और बहनों की सलामती नहीं दी। 10 साल के अंदर आपने 2G घोटाला किया, हेलीकॉप्टर की खरीदी में घोटाला किया, टैंक की खरीदी में घोटाला किया, आदर्श सोसाइटी में शहीदों की विधवा को दिए हुए फ्लैट आपके मुख्यमंत्री ले गए, CWG में घोटाला कर कर दुनिया में भारत का नाम बदनाम कर दिया, इसरो में घोटाला किया, सबमरीन में घोटाला किया, हवाई अड्डे बनाए उसमें घोटाला किया, एरोप्लेन खरीदे उसमें घोटाला किया, और अंत में तो ऐसी चीजों में भी घोटाला किया जिसको चोर भी नहीं छूता, चोर भी चोरी नहीं करता। आप परेशानी में पड़ गए, मैं क्या कह रहा हूं मैं बताता हूं। पहले एक जमाना था जब अपनी मां बहनें कोयले से खाना पकाती थी, याद है आपको? याद है ना, कोयले से खाना पकता था, याद है ना? कोयला कहां रखते थे बताइए आप? घर के बाहर रखते थे या अंदर रखते थे? बाहर रखते थे ना। क्यों? क्योंकि कोयला तो चोर भी चोरी नहीं करता, कोयले को चोर चोरी नहीं करता। एक कांग्रेसी तो 56 लाख करोड़ रुपए का कोयला भी चोरी कर गए, कोयले को भी इन्होंने नहीं छोड़ा। अरे शर्म करो, शर्म करो। हमसे हिसाब मांगने के पहले 10 साल के हरियाणा और भारत के शासन को याद करो, अपने गिरेबान में झांको, बोलने की हिम्मत नहीं रहेगी। मित्रों, मैं ज्यादा कहना नहीं चाहता, आगे पर भी थोड़ी देर हो गई है।
मगर मैं यहां आया हूं हरियाणा की जनता को निमंत्रित करने के लिए कि भारत में एक नई शुरुआत हुई, एक विकास यात्रा चली है और विकास यात्रा हरियाणा में तभी शुरू हो सकती है कि वो विकास यात्रा को जुड़ने वाला मुख्यमंत्री आप हरियाणा को दीजिए। आप मुझे बताइए, कांग्रेस या तो चौटाला साहब आए तो मोदी जी को काम करने देंगे? आप बताइए, करने देंगे क्या? अरे वो तो मंच पर भी साथ में नहीं बैठते, काम क्या करने देंगे? एक मंच पर साथ में नहीं बैठता, दूसरे को मोदी जी बिठाना नहीं चाहते, अब काम कैसे चलेगा बताइए? हरियाणा के अंदर विकास करना है, विकास यात्रा को आगे बढ़ाना है तो हरियाणा की जनता ने मोदी जी के हाथ मजबूत कर कर पूर्ण बहुमत की सरकार देकर यहां Bharatiya Janata Party का मुख्यमंत्री बिठाना है और उसके लिए ये सीट पर Bharatiya Janata Party का विजय बहुत जरूरी है। यहां पर आने का निर्णय मैंने सोच समझ कर किया है। जहां पर मेरा कार्यकर्ता टक्कर लेकर लड़ रहा है, वहां जाकर मैं उसकी पीठ थपथपाना चाहता हूं, इसके विजय के लिए प्रार्थना करता हूं। इसलिए आज मैं यहां आया। मैं आप सबको अपील करता हूं, हमारे प्रत्याशी को इतने बहुमत से जिताइए कि देखने वाले की आंखें चकाचौंध हो जाए। मित्रों, आने वाले दिनों में नरेंद्र भाई हरियाणा का कर्ज उतारना चाहते हैं। उन्होंने 6 साल तक हरियाणा में रहकर काम किया है। इस बार हरियाणा में पूर्ण बहुमत की भाजपा की सरकार दीजिए और नरेंद्र भाई के हाथ मजबूत कीजिए। मुझे बताइए, आप लोग देंगे पूर्ण बहुमत की सरकार? तो मेरे साथ दोनों हाथ खड़ा कर कर मुट्ठी बांध कर कहिए, भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की, वंदे मातरम।